नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। सबसे पहले दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ईश्वर से प्रार्थना है कि आप सबको आने वाला समय, आने वाला साल और शुभ हो और आप सब लोग अपने अपने क्षेत्र में उन्नति करें। जो आज की एक बड़ी खबर है, जो पेपर की हेडलाइन है, वो Rajiv Gandhi Foundation और Rajiv Gandhi Charitable Trust जो हैं, इनके FCRA की जो जो इनको वो दिया गया था FCRA, वो कैंसिल कर दिया गया है, जो लाइसेंस है। और इसका मतलब अब ये, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब अब ये कोई विदेश से कोई अगर कोई डोनेशन देता है तो वो ये नहीं ले सकते हैं। FCRA इमरजेंसी के ज़माने में जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी, उस समय का एक फाइनेंशियल अमेंडमेंट किया था और इसलिए किया था, उनको ये लगता था कि विदेश से बहुत फंडिंग होती है जो हमारे देश में सरकार के विरोधी जो हैं उनको ये पैसा आता है और वो चूँकि उससे उनको फाइनेंशियल थोड़ी ताकत मिलती है, वो सरकार के अगेंस्ट अपनी एक्टिविटी को और चलाते हैं। उसको रेगुलेट करने के लिए FCRA अकाउंट आया था, FCRA कानून आया था। और किसी को भी अगर विदेश से कोई फंडिंग लेनी होती है, खास करके NGOs को, तो उनको FCRA में अपने को रजिस्ट्रेशन कराना होगा। हालांकि जब से मोदी सरकार आई है उसने बहुत से इसमें कानून में चेंज किया है, बहुत से एफ सी, NGOs के FCRA cancel हुए हैं और अब तो ये हो गया है कि FCRA अकाउंट में अगर विदेशी फंड आना है तो वो SBI की एक ब्रांच दिल्ली में उसी के थ्रू सब रूट होगा, जिससे मॉनिटरिंग आसान हो जाए सरकार की। ये तो बात हो गई FCRA की। अब Rajiv Gandhi Foundation जो है, ये Rajiv Gandhi जी की हत्या के बाद सेटअप हुआ था 1991 में। आज इसमें Sonia Gandhi जी, प्रियंका गांधी, Rahul Gandhi, Manmohan Singh साहब और चिदम्बरम जी इसके मेंबर हैं और Sonia Gandhi इसके अध्यक्ष हैं। ये बहुत विविध काम करता है, आर्ट, कल्चर इत्यादि इत्यादि रिसर्च रिसर्च करता रहता है। और एक Rajiv Gandhi Charitable Trust 2002 में इस्टेब्लिश हुआ और इसको भी Sonia Gandhi हेड करती हैं। एक और ट्रस्ट जो है, जो इनकी फैमिली, टेक्निकली ये सब फैमिली ट्रस्ट है, वो इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट जो है उसको भी Sonia Gandhi जी हेड करती हैं। अब ये सारी कहानी शुरू ये होती है कि सरकार आ गई थी, कांग्रेस उसको दिक्कत थी, कांग्रेस मुक्त भारत बनाने का बार बार आह्वान कर रहे थे बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व वाले। 2020 में चीन भारत की सीमा में घुसपैठ करता है। उस समय जो इमीडिएट रिएक्शन रहता है देश के नेतृत्व का, वो रहता है कि ना कोई हमारी सीमा में घुसा है ना घुसेगा, इस तरह की बातें होती हैं, जो अब प्रूफ हो रहा है कि वो सब गलत था। चीन हमारी सीमा में घुसा है और हमारी जमीन पे थोड़ा कब्जा भी किया हुआ है, पुराना किया था, नया फिर किया है 2020 में भी। उस समय इन सारी चीजों को लेके कांग्रेस और खास करके Rahul Gandhi बहुत ही मुखर थे कि भाई ये चीन कैसे घुस रहा है, आप इसमें पोजीशन बताइए कहाँ है, इस आप, आप देश की को इस यथास्थिति से बताइए। तब कागज ढूंढे गए और उसमें से बीजेपी की तरफ से एक आरोप आया कि जो Rajiv Gandhi Foundation है इसको कभी 2005-2006 में कभी तीन लाख यूएस डॉलर का एक चाइना से एक फंड मिला है। अब तीन लाख यूएस डॉलर अगर उस समय तो जो भी डॉलर का रेट रहा हो, आज के डॉलर का रेट भी ले लिया जाए तो करीब सवा दो करोड़, ढाई करोड़ रुपया होता है, ढाई करोड़ रुपया होता है। आप समझ सकते हैं ये ये उसके ऊपर आक्षेप लग रहा था, जिसके ऊपर बीजेपी ये भी आक्षेप लगाती है कि वो सारी सरकार वही लोग चला रहे थे। तो सवा दो करोड़ रुपए उन्होंने अपनी एक ट्रस्ट में चाइना से लिए। अब ये किस काम के लिए लिए, कैसे लिए, इस पे बात नहीं हो रही। वो और फिर एक जनरली बात ये हो रही है कि जो उसके, जो उससे पैसा आया और उस पर जो रिसर्च रिसर्च हुई, उस पर यह कहा जा रहा है it was not in the interest of the country. अब ये ये सारी चीजें सब्जेक्टिव हैं। ये सारी चीजें मैं सब्जेक्टिव इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं भी दो चार जगह जाता हूं। सबसे अच्छी बात यह है, और ये विद्वान लोग कहते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, जो नेहरू जी की मैंने ये वाली किताब पढ़ी, फलाना किताब पढ़ी और भारत एक खोज पढ़ी, उसमें कुछ बातें नेहरू जी ने ठीक नहीं लिखी। कौन सी बातें ठीक नहीं लिखी ये नहीं बताएंगे, कुछ बातें ठीक नहीं लिखी हैं। उसी तरह से Rajiv Gandhi Foundation की किस रिपोर्ट के कौन सी चीज नहीं, वो it is not in the interest of the country, इस तरह का एक आपने जनरल रिमार्क देखे। अब आपने ट्रोल्स को और इनको खुली खुला मैदान दे दिया कि तुम कुछ अपना उसमें ट्रोल रोल करते रहो। उस बीच हुआ क्या था कि जब 2020 में मामला उठा था तब कांग्रेस ने भी कुछ पुराने वीडियोस और पुराने पत्राचार निकाल के दिखाया था कि संघ परिवार के लोग भी, बीजेपी के लोग भी कहीं ना कहीं चाइना जाते रहे और उनका कुछ ना कुछ एक कनेक्शन वो एस्टेब्लिश कर रहे थे। तो उसको धीरे से ड्रॉप कर दिया गया, उस बात को आगे नहीं बढ़ाया गया कि चीन और इनके बीच नहीं। अब मामला दूसरा हुआ एक, अच्छा मैं आगे बढ़ूं इससे पहले एक आपको एक फिगर मैं बता दूं। 2014 में जिसको जो जिस चाइना के लिए इतना वो है, 2014 में इंडिया चाइना ट्रेड जो था, इंडो चाइना ट्रेड, वो 70.65 बिलियन यूएस डॉलर था, सत्तर दशमलव पैंसठ बिलियन यूएस डॉलर था। ये इसमें इंडिया का एक्सपोर्ट पोर्शन जो था, टोटल ये था कि वहां से हमने एक्सपोर्ट किया, वहां से इंपोर्ट भी किया, total 70.65 billion US dollar. India का एक्सपोर्ट कंपोनेंट इसमें था 16.41 बिलियन। इंडिया का इंपोर्ट जो चाइना से हम मंगाते थे सामान, वो 54.42 बिलियन यूएस डॉलर। मतलब it is always मतलब हिंदुस्तान इंपोर्ट ज्यादा करता है, एक्सपोर्ट कम करता है चाइना को। 2021 में अभी जो इंडो चाइना ट्रेड है, जो उस समय 17.65 था, अब 125.66 बिलियन यूएस डॉलर का है। 40-45% के आस से की ग्रोथ हुई है। इंडिया का एक्सपोर्ट, इंडिया से जो एक्सपोर्ट हुआ है 2021 में, वो 28.14 बिलियन, और जो इंपोर्ट किया, किया है वो 97.52 बिलियन, करीब करीब 27-28 पर। मतलब हम, मैं जो मैं आपसे बात कहना चाह रहा हूं, जो वो करना चाह रहा हूं, चाइना से आप इतना इंपोर्ट, मतलब आपका ट्रेड इतना ज्यादा हो रहा है, और फिर एक कोई झूठी बात कि वो उन्होंने पैसा लिया और उन्होंने not favourable for India और ये सब बातें आप कर रहे हैं। खैर, जब उस समय ये कांग्रेस ने इस पे ऑब्जेक्शन लिया, चाइना ने जब हमारे ऊपर घुसपैठ की थी, तो 2020 में एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाई गई और इस कमेटी का को जो हेड किया वो एक स्पेशल डायरेक्टर ईडी कर रहे थे। अब ईडी मिनिस्ट्री ऑफ़ होम में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ़ होम में कौन रहते हैं और ईडी किस तरह से बिहेव कर रही है, ये सबको पता है। तो ये उनका अब वहाँ काम था कि अब आप इसको जो भी डायरेक्शन है वैसे करिए। मैं एक और चीज़ बता दूँ, पिछले एक दो साल पहले भी Rajiv Gandhi Foundation को और उनकी जो संस्था संस्थाएँ हैं, उनको पास्ट में भी इनकम टैक्स का नोटिस भेजा गया है। और मैं जब कह रहा हूँ इनकम टैक्स का नोटिस भेजा गया तो एक दो चीज़ें इनकम टैक्स की समझ लीजिए। जैसे उनको शायद एक 19 करोड़ का एक नोटिस था 12 करोड़ का एक नोटिस था, इस तरह के नोटिस गए हैं। अब होता क्या है कि इनकम टैक्स कुछ एक ज़्यादा वैल्यू का वो बना के आपको एक नोटिस दे देता है। जो कानून है इनकम टैक्स का, उसमें अगर आपको अपील करनी है तो आपको एक मिनिमम परसेंटेज वहाँ जमा करना होगा और तभी आप अपील में जा सकते हैं। तो ऐसे ही अगर कोई मान लीजिए कोई ऐसी बात जो ज़्यादा जो छूट जाती है, मतलब जिसमें आगे चल के शायद ट्रिब्यूनल से रिलीफ मिले या कोर्ट से रिलीफ मिले, लेकिन पैसा इनिशियली जमा करना होता है, एक एक ये दिक्कत होती है। दूसरा अभी क्या हुआ है, इन्होंने जो इनके जो कॉर्पस है, जो पैसा है, उसको इन्होंने कुछ कितने परसेंट या क्या वो फ्रीज कर दिया है अभी। मतलब आपके पास मान लीजिए दस रुपया है तो जो भी उसका एक सर्टन पोर्शन को फ्रीज किया, और ऐसी उम्मीद है कि आने वाले समय में सब फ्रीज हो जाएगा। बेसिक आइडिया ये है कि ये जो ये जो Rajiv Gandhi Foundation है, ये है पहला पहला आइडिया ये है इससे बदनामी, और दूसरा ये कि किसी तरह से बंद हो जाए। मैं एक बात बस बीच में एक ही बात आपको बता दूँ, जैसे Rajiv Gandhi Foundation, Indira Gandhi memorial foundation, इनकी तरफ से एक इंदिरा गांधी आई हॉस्पिटल चलता है लखनऊ में, उसका में उसका वो है नेशनल हेराल्ड की पुरानी बिल्डिंग में। जैसी फिगर कल कांग्रेस ने अपने स्टेटमेंट में दी है, 40 लाख वहां पे पेशेंट को अब तक देखा जा चुका है, तो कुछ चार साढ़े चार लाख लोगों की आंख की रोशनी मिली है वहां से। इस तरह का काम, मैं मैं ये नहीं कह रहा हूं कि क्या करते हैं उसका ऑडिट होना चाहिए नहीं होना चाहिए, लेकिन अब जैसे वहां एक एक्टिविटी होती है वंडर रूम एक्टिविटी जो है, अब इसको ये कह रहे हैं कि it is not educational activity. Now ये सब चीजें सब्जेक्टिव हैं, और मैं कहना ये चाह रहा हूं, ये वो लोग कह रहे हैं जो आज की तारीख में यहां तो ट्रांसपेरेंसी चाहिए, लेकिन जो पीएम केयर फंड है उसका हम कहां से आया और कहां खर्च किया ये नहीं बताएंगे, वहां पे हम ट्रांसपेरेंट नहीं होंगे, जबकि वो लोगों से पैसा लिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि वो लोगों के वेलफेयर में खर्च किया जा रहा है, लेकिन इसके डिटेल हम नहीं बताएंगे। देखिए, प्रमुख रूप से दो बातें हैं जो मेरी मेरी समझ में प्रमुख रूप से दो बातें हैं। पहला, Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, कांग्रेस को बदनाम करो। दूसरा, ये जो भारत यात्रा चल रही है इसको कैसे रोको, इसके इसमें कैसे रोड ब्लॉक्स करो, इसमें कुछ इसकी गति को वो करो, वो एक नियत है। तो पहले जो कैरेक्टर एसेसिनेशन की, अच्छा एक चीज और समझ लीजिए, ये जो अभी किया गया इसमें कोर्ट ऑफ लॉ में जा सकते हैं, मतलब इसमें कोर्ट में जाके आप अपील कर सकते हैं, वो सब होगा, मालूम नहीं, मेरे ख्याल में कांग्रेस ये सब करेगी, वो एक अलग बात है।
लेकिन पहला जो ध्येय था कि बदनाम करो बदनाम करो। अब मैं मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि आप पिछले चार, छह, आठ, दस साल से देख रहे हैं, जब से 2014 के बाद कि इलेक्शन आता है तो कोई ना कोई गांधी परिवार का, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन उनको वो, अब Sonia Gandhi, Rahul Gandhi को आप बुला के ईडी में पूछताछ करते हैं, उसके बाद आज तक क्या हुआ? चिदम्बरम को आप सौ से दिन से ऊपर जेल में रखते हैं, उसके बाद आज तक क्या हुआ? ये इंपॉर्टेंट चीज इसलिए है कि आप बार बार आपका आपका उद्देश्य ये नहीं है कि कोई सजा मिले या कुछ कंक्लूड, आपका उद्देश्य है कि कोई बदनाम हो, लोगों को बदनाम करने नहीं, जिससे लोगों को लगेगा नहीं कुछ तो था, कुछ तो था। तो एक चीज तो बदनाम करने की बात है। दूसरा जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाजपा के लिए वो ये है कि इस भारत जोड़ो यात्रा को कैसे रोका जाए, कैसे रोका जाए, मतलब कुछ तो ऐसा करें। क्योंकि देखिए अभी तक क्या हो रहा है, Rahul Gandhi को अगर ये अरेस्ट करते हैं मेरे ख्याल में तो वो सोने पे सुहागा होगा, Rahul Gandhi के लिए वो वो हेल्पफुल होगा। आपने ये देखा ना भारत जोड़ो यात्रा को ये पॉलिटिकली नहीं उसको मैंने मतलब पॉलिटिकल एक मूव हो रही है, उसका दूसरे पॉलिटिकल मूव से जवाब नहीं देना चाहते हैं। कभी कहते हैं वो टी शर्ट इतनी महँगी पहन के घूम रहे हैं, अच्छा उसके बाद इनका जो नेतृत्व है वो एक दिन में मतलब जा रहा छः छः सात सात जोड़ी कपड़े बदल रहा है, उस पर बिल्कुल साइलेंट। तो वो पब्लिक इनको भी लग रहा है कि भाई इतना कह देने से ज़्यादा हो रहा है तो पब्लिक को, क्योंकि वो वही टी शर्ट और वही पैंट पहन के Rahul Gandhi चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। दूसरा ये जो अभी बात हुआ ना, अध्यक्ष का चुनाव, अध्यक्ष का चुनाव हुआ और कहा बिल्कुल फार्स है और बिल्कुल गलत है, और वो आपने अपने यहाँ कराया, आपने वो गलत, नकली, असली, जो भी दुकली, जो भी आपने अपने यहाँ कोई कराया क्या? आप किस मुंह से कह रहे हैं कि असली है कि उसमें क्या है क्या नहीं है? मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जिस तरह से जो जो गृह मंत्रालय के सर्वे सर्वा हैं, जो जो भाजपा के थिंक टैंक हैं, उनको कहीं ना कहीं वो ये तैयारी करें कि Rahul Gandhi को कैसे अरेस्ट किया जाए, क्योंकि Rahul Gandhi को अरेस्ट करने से उनको लगता है भारत जोड़ो यात्रा बंद हो जाएगी। मेरा अपना जो अनुमान है कि अगर Rahul Gandhi को अरेस्ट करते हैं तो दो चीजें हैं। वक्ती तौर पे हो सकता है कि वो भारत जोड़ो यात्रा में वो दम न रह जाए, वो धार न रह जाए, वो पैनापन न रह जाए, लेकिन Rahul Gandhi as an individual उससे तो और खड़े हो जाएंगे। मतलब अगर उनको आज बीजेपी अरेस्ट करा लेती है तो Rahul Gandhi के लिए मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा आशीर्वाद तो होगा। It will be will be a tremendous boost for his image, क्योंकि अब वो धीरे धीरे एस्टैब्लिश हो गया कि भाई ये आदमी जो कहता है वो खरी बात कह रहा है, कमिट कमिटेड है, ईमानदार है, अपनी बात ठीक से कह रहा है। दूसरी तरफ एक एक साहब खड़े हैं जो मालूम नहीं कहाँ कहाँ दीपोत्सव करें, 18 लाख हमने दिए जला दिए।
ये कोई रिकॉर्ड है? ये कोई रिकॉर्ड है आपको लगता है? खैर राज, Rajiv Gandhi Foundation और रा, Rajiv Gandhi Charitable Trust का क्या होगा या इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट का क्या होगा जिस ये सब चीज़ों ये सब वक्ती बातें हैं। इसमें से अगर कुछ भी ऐसा होता जिसमें कोई फाइनेंशियल हेरा फेरी होती तो क्या आपको लगता है कि अब तक इन लोग छोड़ दिए होते? अब तक ये लोग कोई ऐसी कार्रवाई नहीं करते जिससे जो जिससे Sonia Gandhi जी को या Rahul Gandhi जी को या किसी को जेल जाना पड़े। तो ये ये basically character assassination Bharat Jodo Yatra को रोकने की कोशिश है, जो धीरे धीरे पब्लिक भी अब समझ रही है। और मुझे ऐसा लगता है कि जितना बीजेपी इस तरह की बातें कर रही है, वो एक तरह से कांग्रेस का इनडायरेक्टली पब्लिसिटी भी और फ़ायदा भी करा रही है। देखिए, आने वाला समय बताएगा कि इसका, इन सब चीज़ों से कांग्रेस एज एन पार्टी को क्या फ़ायदा हुआ, बीजेपी एज एन पार्टी को क्या फ़ायदा या नुकसान हुआ, वो तो आने वाला समय बताएगा। Thank you so much.